Hello everyone, welcome to my channel. स्वागत है आपका आज की हिंदी क्लास में। हिंदी और संस्कृत के कुछ शब्दों में आपने अंत में ऐसे दो बिंदु लगे देखे होंगे, ऊपर और नीचे। आज का हमारा विषय यही है कि इन बिंदुओं को क्या बोलते हैं, किस प्रकार इनका उच्चारण और प्रयोग किया जाता है। इन दो बिंदुओं को विसर्ग कहा जाता है। विसर्ग, जिसका चिन्ह मैंने बताया आपको, ऊपर और नीचे दो डॉट शब्द के अंत में या बीच में लगाए जाते हैं। उच्चारण किस किस प्रकार होता है इसका? आधे ह की तरह इसका उच्चारण किया जाता है। जैसे हम आधा ह बोलते हैं, ऐसे ही इसका उच्चारण किया जाता है। विसर्ग स्वर आश्रित होता है। इसका उच्चारण विसर्ग के पूर्व आने वाले स्वर पर निर्भर करता है। इसका क्या अर्थ है? शब्द के लास्ट में जो भी आपका स्वर आएगा उसके ही अकॉर्डिंग इसका उच्चारण होगा। जैसे कि देखिए, न, आधा न, अ, आधा म, अ, क्या शब्द बना? नमः। नमः, आधे ह के समान इसका उच्चारण होता है और चिन्ह कैसे लगता है? ऊपर और नीचे डॉट। अब यहाँ पे ब, आ की मात्रा, ल, आ की मात्रा और विसर्ग। तो आ आ स्वर है तो बा ला, बालाहा। इसका उच्चारण कैसे करेंगे? बालाहा। तो अंतिम स्वर के अकॉर्डिंग इसका उच्चारण हमने किया। आधा न, अ, द और बड़ी की मात्रा, फिर विसर्ग। न, दीह, नदीह। द, ए की मात्रा, व, आई की मात्रा और विसर्ग। द, व, ह, द, व, ह, दैव्य। ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग इसका अंतिम स्वर के अकॉर्डिंग हम विसर्ग का उच्चारण करते हैं।
विसर्ग आमतौर पर या फिर हम कह सकते हैं संस्कृत के शब्दों पर ही विसर्ग लगाया जाता है। हिंदी में कुछ संस्कृत के शब्दों को जो का त्यों हम इस्तेमाल करते हैं, यानी हिंदी भाषा में संस्कृत के कुछ शब्दों को जो का त्यों अपनाया गया है, जैसे जैसे ही वो शब्द है, बिल्कुल वैसे ही हिंदी भाषा में हम अपनाए गए हैं, इसलिए उनके अंत में विसर्ग लगाए जाते हैं। जैसे हम कुछ शब्द पढ़ लेते हैं इसके, जैसे शब्द है अतः, तपः, छः, अंतः, प्रायः, प्रातः, शयनः, शयनः, दुख, स्वतः, फलतः, क्रमशः, मूलतः, संभवतः, अंततः। और साधारणतः। अब हम वर्कशीट के माध्यम से विसर्ग को समझने का प्रयास करेंगे। ये वर्कशीट है जिसमें कुछ चित्र दिए गए हैं। उन चित्रों को आपको देखना है, पहचानना है और सही शब्द चुनना है। पहले चित्र में सूर्योदय हो रहा है, इसका मतलब ये कौन सा समय? प्रातः का समय। तो सही उत्तर क्या है इसका? प्रातः। तो हम प्रातः के ऊपर ऐसे टिक कर देंगे। अब ये दो हाथ ऐसे जुड़े हुए हैं। दो हाथ जोड़कर हम क्या करते हैं? नमस्कार करते हैं। तो नमस्कार को क्या कहा जाता है? नमः।
तो सही शब्द क्या है? नमः। हिंदी में छ कैसे लिखते हैं? इस प्रकार से लिखते हैं। छ है ये, छाह तो नहीं है तो छ पे हम टिक कर देंगे। दूसरे प्रश्न में हम सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। तो हम ये क्लाउड में हमें शब्द दिए गए हैं और हमें सही शब्द चुनना है और उस शब्द को रिक्त स्थान में भरना है। नंबर वन, किसी को डैश नहीं पहुंचाना चाहिए। क्या नहीं पहुंचाना चाहिए? प्रातः नहीं पहुंचाना चाहिए, दुख नहीं पहुंचाना चाहिए या निस्वार्थ? दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। तो नंबर वन में क्या आएगा? दुख। दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। नंबर टू, डैश जल्दी उठना चाहिए। कब जल्दी उठना चाहिए? प्रातः। प्रातः। नंबर थ्री, सबकी डैश सेवा करनी चाहिए। निस्वार्थ। इसका क्या अर्थ है? बिना स्वार्थ के, बिना मतलब के हमें सबकी सेवा करनी चाहिए। नि, निह स्वार्थ। आशा है आपको विसर्ग समझ में आ गया होगा। अभ्यास कीजिए बेटा और विसर्ग को समझने का प्रयास कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में अगले नए विषय के साथ। Bye everyone.